हेलो व्यूअर्स, Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे zarda, जिसे मीठे चावल के नाम से भी जाना जाता है। अक्सर जब zarda बनाते हैं तो जर्दे के चावल कड़क रह जाते हैं। आज की रेसिपी में हम आपको बताएंगे कि बिल्कुल परफेक्ट zarda kaise banaye। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो सबसे पहले हम जर्दे के चावल बॉईल करेंगे। चावल बॉईल करने के लिए हमने डेढ़ लीटर पानी लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे येलो फूड कलर। देखिए, आप यहाँ पर अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा भी फूड कलर ऐड कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर half teaspoon yellow food colour को एक टेबलस्पून पानी में अच्छे से मिक्स करके इसमें ऐड कर दिया। हाई फ्लेम पर हमने पानी को अच्छे से बॉईल कर लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किए हुए चावल। तो हमने 500 ग्राम बासमती चावल को दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह धोने के बाद एक घंटे के लिए भिगो दिया था। देखिए, हमने यहाँ पर बासमती चावल लिए हैं, लेकिन हो सके तो आप जर्दे के लिए सेला राइस का ही इस्तेमाल कीजिएगा। एक बार इसे चला लेंगे और हाई फ्लेम पर हम चावल को 10 से 12 मिनट के लिए बॉईल करेंगे। तो हमने हाई फ्लेम पर 12 मिनट के लिए चावल को अच्छे से बॉईल कर लिया। क्योंकि ये बासमती चावल है तो इसे बॉईल होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। आप सेला राइस ले रहे हैं तो बॉईल होने में थोड़ा ज़्यादा वक्त लग सकता है, लेकिन एक बात का ख़ास ध्यान रखिएगा कि हमें चावल को अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है। यानी कि जब भी हम zarda बनाते हैं तो गलती यहीं पर कर देते हैं कि चावल को सिर्फ 80 या फिर 90% तक बॉईल करते हैं। चावल को अच्छे से बॉईल करने के बाद छन्नी की मदद से हम इसका ज़्यादा का पानी निकाल देंगे। अब zarda बनाने के लिए हमने एक हेवी बॉटम पैन लिया है, यानी कि मोटे तले का बर्तन। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून घी और घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो हमने बादाम और काजू लिए हैं, जिनको हमने सेंटर में से कट कर लिया है। साथ ही में हमने सूखे नारियल की कुछ स्लाइसेस ली है। तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं और इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इन ड्राई फ्रूट्स को एक मिनट के लिए घी में अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो सारे ड्राई फ्रूट्स को घी में अच्छे से रोस्ट करने के बाद हम इनको पैन में से निकाल लेंगे।
अब उसी पैन में हम ऐड करेंगे 50 ग्राम मावा यानी कि खोया और लगातार चलाते हुए मावे की तब तक भुनाई करेंगे जब तक इसका कलर गोल्डन ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि 30 से 35 सेकंड तक मावे की भुनाई करने के बाद इसका कलर थोड़ा गोल्डन होने लगा है। देखिए, जर्दे में अगर आप मावा ऐड ना करना चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें चार टेबलस्पून घी ऐड करेंगे। घी मेल्ट होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे तीन हरी इलायची। अगर आप साबुत इलायची ना ऐड करना चाहें तो इलायची को कूट कर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे 500 ग्राम चीनी। तो हमने जितने चावल लिए हैं उतनी ही चीनी ली है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। साथ ही में हम इसमें एक कप दूध ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चीनी और दूध को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। इस स्टेज पर हम इसमें बॉईल किए हुए चावल ऐड कर देंगे और चावल को इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि आप चावल को पूरी तरह अच्छे से बॉईल कर लीजिएगा। यानी कि अगर आपने चावल को 80 या 90 परसेंट तक बॉईल कर लिया तो जब आप इसे चीनी में या फिर चाशनी में पकाएंगे तो ये कड़क हो जाएंगे। इसलिए चावल को जब बॉईल करें तब 100 परसेंट तक अच्छे से बॉईल कर लीजिएगा ताकि आपका zarda बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम चावल का एक लेवल बना देंगे और गैस की फ्लेम को हाई करके इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे। अभी इसे हाई फ्लेम पर पकते हुए सिर्फ पाँच मिनट हुई है। आप देख सकते हैं कि चीनी ने काफ़ी सारा पानी रिलीज़ कर दिया है। इस स्टेज पर इसे एक बार चेक कर लेंगे और इस जर्दे को हम हाई फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक इसका पानी सूखने ना लगे। तो इसे हाई फ्लेम पर पकते हुए 10 मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि इसका पानी सूखने लगा है। इस स्टेज पर इसे एक बार चेक कर लेंगे और अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और हमने जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखे हुए हैं उसकी आधी क्वांटिटी हम इस स्टेज पर ऐड करेंगे और आधी क्वांटिटी हम गार्निशिंग के लिए रखेंगे। मिक्स कर लेंगे। इसका एक लेवल बना देंगे और इसे कवर करके दम करेंगे। तो जर्दे को लो फ्लेम पर दम करने के लिए रख देंगे और बीच-बीच में हम इसे दो से तीन बार चेक करेंगे ताकि ये नीचे ना लगे।
तो देखिए, लो फ्लेम पर हमने इस जर्दे को 20 मिनट के लिए अच्छे से दम कर लिया और ये जो ज़रदा है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसे सर्व कर लेंगे। देखिए कितने खिले खिले चावल है। चावल बिल्कुल भी कड़क नहीं है, लेकिन हाँ, हमने यहाँ पर बासमती चावल इस्तेमाल किए हैं, इसलिए चावल थोड़े से टूट ज़रूर गए हैं। इसलिए मैंने आपसे कहा था कि हो सके तो आप जर्दे के लिए सेला चावल का ही इस्तेमाल कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। अब हमने ड्राई फ्रूट्स की जो आधी क्वांटिटी बचा कर रखी है उसे गार्निशिंग के लिए ऐड करेंगे। साथ ही में गार्निशिंग के लिए हमने टूटी फ्रूटी और चेरी का इस्तेमाल किया है। इससे पहले हमने हैदराबादी शादियों में बनने वाली गुलत्ती की रेसिपी शेयर की थी। अगर आपने वो नहीं देखी तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।